हलो इस्टूडेंट्स कैसे हैं आप सभी लोग मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बढ़ी है मैं भी यहां पर मोज में बच्चों हम लोगों के पास में एफमीको का पेपर है और डेर दिन का हमारे पास टाइम होता है तो हमें किस तरीके से सीक्वेंस फोलो करना चाहिए वो मैंने हापर बताया है सबसे पहरी चीज लास्ट पेपर बचा है और बच्चों की अब हिम्मत यह हो रही होगी कि सर बस अब यह दी एंड हो और पेपर बचा हुआ है इसकी तैयारी हमें कैसे करनी है इस चीज पर फोकस करना है आप यह बात तो समझ गया होंगे इतने पेपर देकर कि अगर प्लैनिंग से काम नहीं करेंगे तो चीजे हमारी छूट जाएंगी तो मैंने यहाँ पर एफमीको के लिए आपके लिए बनाए रखने है क्योंकि बच्चों की इस्ततिय हो लिए होगी यह बहुत हो गया सर अब ठक गया है बस ऐसा लग रहा है कि पेपर बस खतम होके निप्टे यह तो बिल्कुल लास्ट का आपके पास मेहनत करने का समय बचा है बस यहीं पर आपको हिम्मत दिखानी है अपनी हमारे पास में सबसे पहले आप क्या करेंगे आज रात को रेशो एनलिसिस और वर्किंग कैपिटल मेनेजमेंट यह दो चैप्टर करके चुछ जाएगा वर्किंग कैपिटल मेनेजमेंट के अंदर कैश मेनेजमेंट डैटर मेनेजमेंट और ओवर्किंग कैपिटल मेनेज ये दो अगर आप रात को करके सो जाते हो, तो आपके पास कल के लिए बहुँद टाइम अच्छा खासा बच जाएगा, मैंने इस तरीके से schedule set किया है, कि आप इस sequence में अगर chapter करेंगे, तो कभी कोई हलका chapter आएगा, कभी कोई भारी, कभी कोई हलका, कभी कोई भारी, और पूर पास में सबसे पहले ratio analysis और working capital ये आपको आज रात करके सोना है, ठीक है, इसके बाद में कल आप morning उठेंगे, और उठने के बाद दो वज़े तक, ये सबसे ज़्यादा time important होगा, जिसमें FM की सबसे बड़ी coverage आप करेंगे, इसमें leverage, EBIT, EPS analysis, capital bursting और cost of capital, ये 4 chapter आपको कल दो वज़े तक निप्टाने होंगे, इसके बाद में फिट 6 वज़े तक आपको debtors management, risk analysis in capital bursting, dividend decision, capital structure और cash management, ये सारे छोटे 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 चैप्टर है, और आपके पास में risk analysis और dividend decision से आता ही आता है, cash management सबसे last में रखा है क्योंकि उसकी importance कम है, capital structure से question mm theory का कई बार आ जाता है, receivable management से आभी जाता है और नहीं भी, तो ये सबसे last के लिए रखें, जब तक आपका दिमाग पूरा ठक चुका होगा, तो इन्हें आप last में करना, तो सबसे पहले ratio और working capital आज करके सोना, बारा वज़े की जगे एक भी बज़े कोई बात मीं करके सोना, लेकिन इसको वरना कल आपके लिए manage करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि एको भी करनी है साथ में, और हमारे पास leverage, EBIT, EPS, capital bursting और cost of capital करना कल दो वज़े तक कोशिश करना कि पूरा हो जाए, इसके अंदर आपके पास में कैसे करना है वो भी मैं बताऊंगा, और 6 वज़े तक आपके पास में फ तो वो more than sufficient है, फिर उसके बाद में अगर इसमें कुछ lack रह जाए, कोई चीज छूट जाए, तो अगले दिन सुबह का time हमारे पास होगा, वो manage हो जाएगा, तो अगले दिन सुबह 11 वज़े तक आपको जो latest RTP, MTP हैं वो देख लेने एक बार, और FM की theory देख लेनी है, और क आपके notes का link यहाँ पर दे दिया है, यह same file मैंने आपके telegram channel पर share कर दी है, तो आप telegram channel पर जाएंगे, तो वहाँ पर आपको यह सबसे last में, यहाँ पर यह revision sequence FM PDF है, और इसके उपर यह file मैंने share कर दी है, इसके अंदर आपके पास YouTube की playlist में सारे के सारे जितने भी यह FM ECO के booster के session थे, वो है, RTP है, theory है, और सब पर time stamp लगी हुई है, तो आप वहाँ से कर सकते है, notes आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, इन पर click करेंगे, आप सीधे link पर पहुच जाते है, इसके बाद में, अब हमें करना कैसे है, question लिक लिक कर करना है, audit करना है, तो आपको किस तरह से कर student है, उनको selected question हर chapter के last में दिये जाते है, वो final revision वाले selected question कर लें, या फिर booster batch अगर उन्होंने किया था हमारे साथ, September, October में, costing और FM का लगाया था हमने, तो booster से कर सकते हैं, कोई एक चीज, fast track वाले बच्चे भी selected question और booster दोनों में कर सकते हैं, और जो other student हैं, वो booster कर लें, प्लस सर हमें क्या लिख लिख कर करना है, या फिर audit करना है, तो मैं आपको बता दूँ, आपको हर chapter से, जैसे हर chapter में आपके पास, मान लो, पहले तो आप audit करो calculator पे, selected questions का, और हर chapter से 2-3 questions writing में कर लो, 2-3 questions in writing, तो 2-3 questions आपके writing में चलते रहेंगे, और बाकी questions का आपका audit चलता रहे एको का paper बहुत आसान paper होता है, इको बिल्कुल fix है, जो इको की आपकी theory है, उसी के अंदर से आता है national income, और M1, M2, M3 पूछ लेते है money market से, तो 10-15 नंबर का numerical portion इको में आ जाता है, एको में के अंदर 70 नंबर का paper बनता है, जिसमें से 60 नंबर का numerical होता है, और 10 नंबर की theory आ आप final में पहुच जाएंगे, इसके अलावा अब आप लोग का अगर कोई question है, तो आप वो पूछ सकते हैं, मैंने यहाँ पर point to point बात बता दी है, बच्चा पूछ आ है, यहाँ पर पूरे booster की हर chapter की, जो जो भी chapter है, उन सारे chapters का यहाँ पर link दिया हुआ, इन chapters को आप यहा आप जिस पर भी जाएंगे, time stamp लगा हुआ है, इसके बाद में जो पूरा message है, वो कब से कब तक चलेंगी, आपको बीबीक्ट अट वर्ट से, time stamp है, आपने click किया, सीधे बीबीक्यू 5 स्टार्ट हो गया, इसमें आपको time stamp होने के बहुचांत होते है, इसमें आपको time stamp ला 5X, 2X और अपने हिसाफ से देख सकते हैं, तो लग जाईए, अच्छे से start करिए, कुछ बच्चों के ज्यादा time मिल रहा है, MP वगेरा वालों को, तो वो अपने accordingly, अराम-अराम से कर सकते हैं, वो audit कम करें, लिख कर जादा करें, जिनको साड़े 3 दिन का time मिल रहा है, 3 days वा audit कम करेंगे, लिख के जादा करेंगे, क्योंकि उन पर लिखने का time है, और जो 1.5 दे वाले उनके पास लिखने का time कम है, अच्छा, कई सारे बच्चे यह भी पूछते हैं, के सर, जो हमारा paper आएगा, एक तो डेर दिन बाद होना है, और एक तीन दिन बाद होना है, तो क्य दोनों paper same आएंगे, नहीं paper अलग अलग आते हैं, जी, इसके अलावा और किसी बच्चे कोई भी question है, तो पूछ सकता है, इसमें आपके 60 plus marks आ जाएंगे, schedule ये वाला मैंने telegram पर share कर दिया है, मेरी बात खतम हो गई है, I don't think के हमें अब बिल्कुल भी time खराग करना चाहिए आप लोग अवराम से जाएए, और पठाई शुरू कर दीजिए, आज रात दो chapter करके सोईए, तो इस तरीके साथ आप लोग तयारी करिए, मेरी best wishes आपके साथ हैं, और मुझे पक्के यकीन है, पीछे के paper आपके अच्छे गए हैं, आगे के paper भी अच्छे जाएंगे, पू